Nirankar kaun hai? Bhagwan Krishna ji, Bhagwan Vishnu या फिर भगवान शिव जी? भाई बहनों, क्या Aapke Man mein कभी इस तरह का सवाल उठा है? यदि हाँ, तो फिर उत्तर जानना जरूरी है। यह सवाल उठाया है इन्होंने, जरा ध्यान से पढ़िएगा। मुझे लगता है सवाल जरा छोटा रह गया, सवाल कुछ और बड़ा होना चाहिए था। इसमें यह और लिखा होना चाहिए था कि क्या माता शेरावाली दुर्गा, माता पार्वती, माँ सरस्वती, माँ लक्ष्मी या इंद्रदेव कौन है Nirankar? कुछ और नाम और आगे जोड़ देते बहुत ही अच्छा होता। मैं अपनी तरफ से कहूं, जो कुछ दिखता है सब निराकार ही है, निराकार ही है, जो आकार रूप रख करके आया है। क्या पेड़, क्या पौधे, क्या कीट, क्या पतंगे, क्या मनुष्य, क्या पशु, क्या पक्षी, पृथ्वी, आकाश, सब कुछ निराकार ही है। ये आते कहां से हैं? निराकार में से ही। एक बीज, बीज के अंदर पेड़ है, तोड़ के देखिए क्या दिखता है पेड़? लेकिन जब उसे धरती में लगाते हैं तो निकल आता है ना पेड़। कहां से आया? निराकार में से। एक जीव जब पैदा होता है, पैदा होने से पहले निराकार ही था और पैदा हुआ तो वो आकार रख करके आ गया। हर कोई निराकार ही है, निराकार। और जिस निराकार की ये बात कर रहे हैं वो निराकार है एक सुप्रीम एनर्जी। प्रत्येक साकार निराकार में से ही आकार ग्रहण करता है, निराकार में से ही। हर किसी का वास्तविक रूप निराकार ही है। निराकार जो सर्वत्र समान रूप से व्याप्त है, जिसके विषय में स्वयं शिव साकार रूप में कहते हैं, हरि व्यापक सर्वत्र समाना, प्रेम से प्रकट हो ही मैं जाना। निराकार ही है वास्तविक रूप हमारा भी। मैं भी निराकार, आप भी निराकार। बस ये साकार पंचभूतों में आ गया, पंचभूतों में आ गया तो शरीर रूप में प्रकट हो गया। वास्तव में हम सब निराकार ही हैं। और रही निराकार ईश्वर की बात, जिनके बारे में ये बात कर रहे हैं कि क्या Bhagwan Krishna, Bhagwan Vishnu, भगवान शिव, क्या इनमें से कोई निराकार है? ये सब निराकार ही हैं। एक बार ये निराकार जिस साकार रूप को रख करके आ जाता है, इसकी वो कृति, इसकी वो इमेज फिर कभी समाप्त नहीं होती। मेरी ये जो इमेज है ना, भले ये शरीर समाप्त हो जाए, परंतु जो इमेज है ये इस शरीर के समाप्त होने के बाद भी सदा इस निराकार में, आप इसे आकाश कह लीजिए, आप इसे स्पेस कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए, सदा इसमें मौजूद रहेगी। मेरे मुख से जो आवाज़ निकल रही है ना, वो इसमें स्टोर हो रही है, वो भी सदा रहेगी। पदार्थ का कभी नाश नहीं होता, कभी नाश नहीं होता, वो केवल रूप बदलता है। भगवान राम शरीर छोड़ दिया सरयू में, तुलसीदास जी को दर्शन दे दिए चित्रकूट में, राम लक्ष्मण दोनों आ गए घोड़ों पर बैठ करके, फिर तिलक लगा रहे हैं चित्रकूट के घाट पर, भाई संतन की भीड़, तुलसीदास चंदन घिसे तिलक करें रघुबीर, उसी रूप में आ गए। तुलसीदास जी ने पहचाना नहीं, इमेज मौजूद है। इस नाकार में सी Nirankar जब चाहे जिस रूप को लेकर के फिर से आता है। क्या आपने तस्वीर से अलग कभी शिव जी को देखा है? कभी विष्णु जी को देखा है? क्या भगवान कृष्ण जी को देखा है? इसका अर्थ यह नहीं है कि वो शरीर जो उनका नष्ट हो गया था अब मौजूद नहीं है। है, आकृति तो मौजूद है, इमेज तो मौजूद है। ये निराकार जब चाहे अपने उन्हीं रूपों में पुनः आ सकता है। द्वापर युग में अर्जुन को इन्होंने, इस निराकार ने शिव रूप में आकर के उसकी परीक्षा ली। आपने महाभारत सीरियल में देखा होगा, महाभारत ग्रंथ में स्पष्ट लिखा है, जो इमेज एक बार बन गई कभी नष्ट नहीं होती। हमारे दिमाग में से नष्ट हो सकती है, हमारी आने वाली पीढ़ियां उस इमेज को भूल सकती हैं, उन्हें याद नहीं हो सकती, परंतु यहां मौजूद है और सदा रहेगी मेरे मुख से निकलने वाली भी आवाज़, और जो आप बोलते हैं करते हैं वो सब कुछ यहां मौजूद है। जैसे एक कैमरे में सब कुछ रिकॉर्ड हो जाता है, हर गतिविधि रिकॉर्ड हो जाती है, उसी तरह से इस Nirankar में भी सब कुछ रिकॉर्ड हो रहा है। आदिकाल से, यद्यपि इसका आदि है ना अंत है, परंतु फिर भी कहते हैं आदिकाल से अब तक या आने वाले उस काल तक जो सदा रहेगा, जो कुछ हो रहा है, जो कुछ हुआ था, जो कुछ होगा, वो सब यहाँ मौजूद रहेगा। भगवान कृष्ण निराकार ही थे, साकार रूप में आए। Bhagwan Vishnu निराकार ही थे, साकार रूप रख करके आए। भगवान शिव निराकार ही थे, साकार रूप रख करके आए। आप भी निराकार ही थे, साकार रूप रख करके आ गए। मैं भी निराकार ही था, साकार रूप रख करके आ गया। हर साकार निराकार में से ही प्रकट होता है। हर किसी के अंदर ब्रह्म है। हर कोई कहता है, वेद में लिखा है अहम ब्रह्मास्मि, मैं ही ब्रह्म हूं। परंतु ये जो प्रकृति है, परमात्मा की प्रकृति, इसमें जब जीव जो इस शरीर में बैठा है, जिसके कारण ये चल रहा है, यद्यपि चल तो आत्मा के कारण रहा है, रोम रोम में आत्मा मौजूद है, परंतु वो सूक्ष्म रूप में जो जीव बैठा है वो जब शरीर से निकल जाता है तो फिर शरीर निष्क्रिय हो जाता है, उसकी अंत्येष्टि कर दी जाती है, परंतु पूरे जीवन शरीर ने जो किया वो सारे का सारा मौजूद है, कभी नष्ट नहीं होता। इसलिए जो शरीर छोड़कर चले गए वो फिर से आवाहन पर प्रकट हो जाते हैं। हर उपकरण को बिजली चला रही है, यानी बिजली आती है तो उपकरण चलता है, चाहे प्रेस हो, चाहे फ्रिज हो, वॉशिंग मशीन हो, कूलर हो, एसी हो, बड़े-बड़े बड़े-बड़े प्लांट हो, बड़ी-बड़ी फैक्ट्रीज हो, मिल हो, वो सारी की सारी केवल बिजली की वजह से चलती हैं। यदि बिजली ना हो तो इनमें से कोई भी उपकरण काम नहीं करेगा, ये बेकार हो जाएंगे। बिजली पहले से थी, ये बाद में बने, इन्हें इंसान ने बनाया और बिजली की शक्ति से ये सब चलने लगे, इंसान को सुख देने लगे। और प्रभु परमेश्वर निराकार ब्रह्म सदा से है, सदा से, आदि ना है इसका और ना ही अंत, ये हमेशा से है। परंतु हम उपकरण, जितने भी उपकरण हैं, हम सब जड़ चेतन में जितने भी उपकरण हैं वो सारे के सारे बाद में बने। ब्रह्म हमेशा से था। इसे आप सुप्रीम एनर्जी कहिए, सुप्रीम एनर्जी। एनर्जी खुद कोई काम नहीं करती, एनर्जी पावर देती है, काम उपकरण करते हैं। मौजूद है, हर जगह मौजूद है सुप्रीम एनर्जी, जिसे वेदों में ब्रह्म कहा गया। ये एनर्जी इसका आदि नहीं है और ना ही कभी अंत होगा, ये सदा से मौजूद हैं। हम उपकरण तो बाद में बने और हमारे अंदर ये एनर्जी है, इसलिए हम क्रियाशील हैं। क्या पशु, क्या पक्षी, क्या कीट, क्या पतंगे, क्या जड़, क्या चेतन, हर कोई इसी एनर्जी से ओतप्रोत होकर संसार में कार्य कर रहे हैं। ठीक इसी तरह से जैसे बिजली होने के कारण फ्रिज काम करता है, कूलर काम करता है, वॉशिंग मशीन काम करती है, वो बिजली के सारे उपकरण जो बिजली की एनर्जी से काम करते हैं, बिजली स्वयं कोई काम नहीं करती, वो तो जल भी नहीं सकती। बल्ब के अंदर वो आती है तब वो जलता है, चली जाती है तो ऑफ हो जाता है। परमेश्वर, चाहे आप शिव कह लीजिए कोई फर्क नहीं पड़ता, विष्णु कह लीजिए कोई फर्क नहीं पड़ता, कृष्ण जी, राम, अल्लाह, गॉड, जीसस, कुछ भी कह लीजिए कोई बात नहीं है। हर किसी के अंदर इस निराकार प्रभु परमेश्वर की ही एनर्जी काम कर रही है। बल्कि ये कहूं कि ये निराकार प्रभु परमेश्वर ही सुप्रीम एनर्जी है स्वयं। ये ब्रह्म ही शिव हैं, यही विष्णु हैं, यही ब्रह्मा हैं, यही कृष्ण हैं, यही राम हैं, यही इंद्र हैं, यही बृहस्पति हैं, यही आप हैं और यही हम हैं। ये जब दरअसल है क्या, हम अपने इस मूल रूप को भूले हुए हैं मायावी चक्र के कारण, प्रकृति के कारण, और हमें वो याद ही नहीं आता, हमें याद नहीं आता। जब गुरु कृपा करते हैं और हमें अपना वास्तविक रूप बताते हैं तब हमें पता चलता है कि हम वास्तव में ये नहीं हैं जो दिख रहे हैं, हम तो ब्रह्म ही हैं, ब्रह्म स्वरूप ही हैं। जब ना थी जमी ना आकाश ना कोई प्रसार, Nirankar की ज्योत से उपजा कुल संसार। यद्यपि Nirankar कोई ज्योत नहीं है, ये एक सांकेतिक शब्द है, केवल समझने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। निराकार तो अरूप है, अनामी है, अगोचर है, अविनाशी है, सनातन है, पुरातन है, अजन्मा है और अमरणा है। ये सब धर्मों से परे है, ये हर किसी के अंदर मौजूद है। ये जब चाहे आज भी शिव रूप में प्रकट हो जाए, जब चाहे आज भी वो राम रूप जिसके बारे में दास ने पहले कहा त्रेता में सरयू में समाधि ली, वो रूप आज भी प्रकट कर सकते हैं, जैसे तुलसीदास जी के सामने प्रकट किया। ये कभी भी अदृश्य नहीं होते, ये अव्यक्त होते हैं। अव्यक्त जो व्यक्त हो जाते हैं जब सतगुरु कृपा करते हैं। तो आप हर किसी के अंदर शिव भी देख सकते हैं, हर किसी के अंदर विष्णु भी देख सकते हैं, हर किसी के अंदर राम, कृष्ण, इंद्र, हर किसी का दर्शन आप हर किसी के अंदर कर सकते हैं, क्योंकि सब वास्तव में हैं तो निराकार ही। हम इस शरीर को छोड़कर जब निकलेंगे ना, जीव रूप भी जब समाप्त हो जाएगा तो फिर से हम हो जाएंगे Nirankar. फिर कोई डाउट नहीं, कोई दूरी नहीं, कोई बंधन नहीं, बिल्कुल मुक्त भाव से, स्वतंत्र भाव से, क्योंकि ईश्वर अंश जीव अविनाशी, चेतन अमल सहज सुख राशि। अविनाशी है ईश्वर का अंश, जीव चेतन है, समस्त सुखों की राशि है, भंडार है। हम अपने मूल स्वभाव में इस जीवन को व्यतीत करें, क्योंकि जीवन तो क्षणिक है, कभी भी समाप्त होता है। अपने मूल स्वभाव को जानकर इस Nirankar का स्मरण करते हुए, इनमें ध्यानस्थ होते हुए अपने जीवन को आगे से आगे जीते चले जाएं। हर किसी के अंदर इस परमात्मा का ही दर्शन करें, क्योंकि सकल जग हरि को रूप निहार।